आप अपने मुबाल फोन को अफ् possa चलिए कर सकते हैं आज करते हैं यह सबसे पहले आपको मुबाल फोन का सैटिंग का पेज़ अपन करने है । और यहां पर आपको इस system का यह option tap करना है, अब इसके अंदर आपको यह reset option tap करना है, अब यहां पर आपको अगले page में erase all data of factory reset का यह option tap करेंगे, तो इससा आपका mobile phone factory reset हो जाएगा, तो इस तरी किसा आप easily अपने mobile phone को factory reset कर सकते हैं, ठीक है, अब मैं आपको यह बताता हूँ, mobile phone को factory reset करने से पहले आपको किन-किन बातों का ध्यान रखना होता है, देखे, चार बातों का ध्यान रखना होता है, पहली बात ही ध्यान रखना होती है, कि आपके mobile phone का जो भी data होता है, उसका backup ले लीजे अपने mobile phone में, और देखे, mobile phone के data का backup लेने का फायदा क्या होता है, ये भी मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा थोड़ी दिर में ठीक है और देखिए चौती बात ही ध्यान रखने होती है कि आपके mobile phone की जो Gmail ID होती है Gmail ID और उसका password आपको पहले से Note करके रखना होता है तो ये चार काम पहले करने होते हैं उसके बाद mobile phone को अब मैं आपको ये बताता हूँ कि mobile phone का data का backup लेने का फायदा क्या होता है देखिए दोस्तों जब आप अपने mobile phone के data का backup ले लेते हैं यानि कि ये चारो काम कर लेते हैं पहले और फिर इसके बाद जब आप अपने mobile phone को factory research करेंगे तो आपके mobile phone के अंदर का सारका सारा data delete हो जाता है ठीक है और देखिए factory research करने के बाद जब आप अपने mobile phone में दुबार से पहले वाली gmail id को दुबारा login करेंगे तो आपके mobile phone का जो data delete हो गया था ना वो सारका सारा वापिस recover हो जाता है आपके phone में वापिस आ जाता है ठीक है और देखिए अगर आपको अपने mobile phone का data वापिस नहीं चाहिए तो आपको इस चार काम करने की कोई जरूद नहीं है simply आपको अपने mobile phone को factory research कर देना है ठीक है ना तो दोस्तों ये मैं आपको बता दिया इस तरीके साब अपने mobile phone को factory research कर सकते हैं तरीके ना